जैन धर्म के 24 वे तिर्थंकर भगवान महावीर के 2549 निर्माण दिवस पर दो दिवसीय पावपुरी महोचसव का उद्गाटन किया था इस अवसर पर मुख मंत्री ने पावपुरी स्थित जल मंदिर में भगवान महावीर की पूजार अर्चना भी की थी महोचसव में शामिल ग्रामिण विकास मंत्री शवन कुमार ने कहा कि जीवन में सुख और शांती के लिए आज भी लोगों को भगवान महावीर के आदोर्शों पर चलने की जरूरत है महावीर के सिध्यानतों को अपनाने के लिए भगवान महावीर के रास्ते पर चलकर देश में सुख मिल सकती है सम्विर्धी मिल सकती है आपस में मिलत और प्रेम और भाईचारा मिल सकता है भगवान महावीर ने जीव और जीने दो का संदेश दिया था मैं समझता हूँ कि आज तूरे देश और दुनिया में इसी संदेश की अविसकता है जिससे आपस में प्रेम बढ़ सके भाईजारा बढ़ सके मुखबत बढ़ सके